हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल भी जरूर सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर हिट करके ऑल सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो में आप लोगों को सीखने को मिलने वाली है बहुत सारी चीज़ें। यस दोस्तों, बहुत सारी मतलब बहुत सारी चीज़ें, सुपर ड्रामा हम लोग को आज के दिन यहाँ पे एक पर्टिकुलर स्टॉक में देखने को यहाँ पे मिला है। मतलब आप लोगों को बताना चाहूँगा, पहले स्टॉक नॉर्मल चल रहा था, देन सडनली न्यूज़ आ गई कि कोई तो फ्रॉड यहाँ पे डिटेक्ट हुआ है, सडनली STOCK CRASH हो गया लोअर सर्किट। देन यहाँ पे मैनेजमेंट ने आके बोला है कि मतलब क्लैरिफिकेशन दिया इससे रिलेटेड कि कुछ चीज़ें उन्होंने बताई कि हाँ जैसे बताया कि सच भी है, बट कुछ अफवाहें भी फैलाई गई है। देन बाद में मैनेजमेंट के क्लैरिफिकेशन के बाद वापस स्टॉक नीचे से 10% भाग गया। सो इस तरीके का सुपर ड्रामा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है। तो इस वीडियो में आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पे सीखने को मिलने वाली है। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि STOCK MARKET में बहुत सारे फ्रॉड के खबरें हम लोग यहाँ पे सुनते रहते हैं, बट जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया था कि देखिए कोई भी फ्रॉड, गड़बड़, चीटिंग जो भी चीज़ें यहाँ पे होती है, राइट, तो वहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम लोगों ने देखना होता है एंड वो होता है दोस्तों कंसेप्ट ऑफ मटेरियलिटी। यस, ये जो कंसेप्ट ऑफ मटेरियलिटी है ये मैंने इसके पहले भी आप लोगों को यहाँ पे बताया है। सो अभी बहुत सारे लोग सोचेंगे भी सर ये कंसेप्ट ऑफ मटेरियलिटी मतलब एग्जैक्टली होता क्या है, राइट। सो बहुत ही सिंपल है कि कोई भी चोरी, देखिए चोरी तो चोरी होती है, गड़बड़ तो गड़बड़ होती है, बट फिर भी हम लोग ऐसा नहीं बोल सकते ना। देखिए अगर किसी ने अगर एक यहाँ पे 20 रुपए की चोरी की है, ठीक है, चोरी तो चोरी होती है, बट किसी ने 9000 करोड़ की चोरी की है और विदेश भाग गया है, सो इन दोनों को हम लोग सेम तराजू में नहीं तोल सकते। माना कि दोनों चोरी है, बट 20 रुपया किधर और 9000 करोड़ की चोरी किधर, तो इसमें फ़र्क है। तो दोस्तों इसीलिए जब भी फ्रॉड जैसी चीज़ें होती है ना, तो हमें देखना पड़ता है कि वो फ्रॉड कितने अमाउंट का है, राइट, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने चेक करनी पड़ती है, राइट। ऐसा नहीं हम लोग बोल सकते कि फॉर एग्जांपल के लिए कि अगर कोई 1 लाख करोड़ की कंपनी है, ठीक है, और उसमें 100 रुपये का फ्रॉड हो गया करके, फ्रॉड तो फ्रॉड है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि अभी 1 लाख करोड़ की कंपनी जीरो कर दो। सो ये चीज़ें समझना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है एंड इसी का पूरा डेमो आज हम लोगों को इसी वीडियो में यहाँ पे एंड आज के दिन देखने को यहाँ पे मिला है। तो पहले मैं उस कंपनी की ओर आना चाहूँगा। तो आप देख सकते हो दोस्तों, कंपनी का नाम है कैनफिन होम लिमिटेड। यस, आज के दिन की बात करेंगे, किसी ने अगर डायरेक्टली स्टॉक को देखा तो बोलेंगे मार्केट तो वैसे भी गिर रहा है, ठीक है, ये 7% गिरा है, बट ऐसा नहीं है दोस्तों। अगर आप इसका पूरा डिटेल चार्ट पैटर्न देखोगे तो ये देखिए पूरा नॉर्मल स्टॉक चल रहा था 545 पे, जैसे ही यहाँ पे आ गया आप देख सकते हो बहुत बड़ा CRASH, लोअर सर्किट लग गया है यहाँ पे।
देन मैनेजमेंट ने आके यहाँ पे बहुत सारे क्लैरिफिकेशन दिए, इसके बीच में बहुत सारे अफवाहें भी फैलाई गई। एंड जैसे ये क्लैरिफिकेशन दे दिया, आप देख सकते हैं स्टॉक में रिकवरी देखने को मिली, जो कि समवेयर अराउंड रफली अगर मैं बात करूँ दोस्तों 10% के आसपास के रिकवरी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। ये देखिए, मतलब टॉप लेवल से अगर हम लोग बात करें तो टेन पॉइंट वन जीरो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। सो इतना मतलब लोअर सर्किट ब्रेक होके ऐसा क्यों हुआ, तो यही सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे समझनी है। एंड क्या प्रॉब्लम यहाँ पे खत्म हुआ है तो वो भी हम लोगों को यहाँ पे समझना है। इतना ही नहीं दोस्तों, इसके चलते एक और कंपनी यहाँ पे पिट गई, जो कि आप देख सकते हैं साढ़े आठ परसेंट, ये भी गिर गया। तो ऐसा क्यों दोस्तों, और ये कंपनी कौन सी है, कैनरा बैंक। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, तो अभी आप लोगों को ए टू जेड सारी बातें समझ में यहाँ पे आ जाएगी। देखिए हमारे पास ये स्टॉक नहीं भी होंगे फिर भी हम लोगों को ये सारी चीज़ें स्टडी करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनती है। तो अभी एक एक पॉइंट अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे बहुत ही ध्यान से यहाँ पे सिखाने वाला हूँ। सो चलिए आ जाते, मतलब मैं आर्टिकल पढ़ूंगा मैं आप लोगों को, तब आप लोगों को ये सारी चीज़ें यहाँ पे समझ में आ जाएगी। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं आर्टिकल के ऊपर। देखिए जब ये कंपनी यहाँ पे हम लोग को गिरते हुए देखने को मिली, कैनफिन होम की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, सो दोस्तों यहाँ पे एक मतलब ये भी अफवाह, अफवाह मतलब हम लोग अफवाह ही बोलेंगे क्योंकि मैनेजमेंट ने इससे रिलेटेड क्लैरिफिकेशन दिया है। सो यहाँ पे ये भी बताया गया कि दोस्तों आरबीआई के ओर से भी बहुत बड़ा एक ऑर्डर यहाँ पे निकला है कि कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ है करके ऐसा। सो दोस्तों जैसे ही ये खबर हम लोग को देखने को मिली तो स्टॉक में तो सर्किट ही यहाँ पे लग गया, राइट। एंड और भी एनएचबी की ओर से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, कुछ गड़बड़ी वाली बातें बताई गई है, ऐसी भी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। सो ये सारा चीज़ें हम लोग को देखने को मिला, तो स्टॉक जैसे मैंने कहा गिर गया और सीधा सर्किट लगते हुए देखने को यहाँ पे मिला। फिर दोस्तों मैनेजमेंट को यहाँ पे सामने आया एंड मैनेजमेंट जैसे ही सामने आए तो उन्होंने कुछ क्लैरिफिकेशंस देना स्टार्ट किया। आप देख सकते हैं, देखिए the company's managing director and CEO mister Girish ये खुद सामने आए एंड उन्होंने ये सारी बातें अभी बताई है जो कि मैं अभी आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। तो देखिए सबसे पहले उन्होंने बताया कि कैनफिन होम, कि आप ये बात कर रहे हो कि Reserve Bank of India RBI and NHB National Housing Bank की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, सो यहाँ से अगर कोई वो प्रोब की बातें यहाँ पे कर रहे कि इन्होंने कोई आरोप लगाया तो देखिए हमें कुछ पता नहीं है, नॉट अवेयर, मतलब मैनेजमेंट को ही पता नहीं है, बट बाजार में किसी ने तो ये चीज़ें बोल दी है। सो इसीलिए आप इसको प्योर अफवाह यहाँ पे बोल सकते हैं। अगर हमारे सामने ये चीज़ें आ जाती, अभी तक तो नहीं आई है। सो आरबीआई ने ऐसी कोई भी अभी तक फिलहाल आरोप वाली बातें यहाँ पे नहीं की है। ये पॉइंट आप लोगों ने नोट यहाँ पे करना ज़रूर चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि यहाँ पे जो चीज़ें देखने को मिल रही है, हम लोग जो फ्रॉड की बातें यहाँ पे कर रही है, सो मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुछ इर्रेगुलरिटीज़ ज़रूर है बट सीरियस इर्रेगुलरिटीज़ यहाँ पे नहीं है। मतलब गड़बड़ तो ज़रूर है, जो मैंने आप लोगों को शुरुआत में एग्जांपल बताया ना कि फ्रॉड तो ज़रूर है, मैनेजमेंट ने खुद बोल दिया कि फ्रॉड है। मैं आप, आगे आप लोगों को बताऊंगा कि कहाँ पे फ्रॉड है, कितने रुपए का फ्रॉड है। फ्रॉड ज़रूर है बट जो सीरियसनेस दिखाया जा रहा है वैसी कुछ भी चीज़ें देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही है। ये सारी बातें मैंने कह रहा हूँ, मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ ने ये सारी बातें यहाँ पे क्लियरी मतलब क्लैरिटी यहाँ पे दी है। आप देख सकते हैं we have not heard anything.
from the regulator both, चाहे वो एनएचबी हो या फिर आरबीआई हो। सो ये किसी ने तो अफवाह फैला दी है जिसके चलते मतलब गिरावट तो जरूर थी, फ्रॉड तो जरूर था यहाँ पे, बट इसको एक्स्ट्रा बड़ा चढ़ा कर दिखाया, इसके चलते इतनी जोरदार गिरावट हो गई कि सर्किट ही लग गया। तो इसीलिए हम लोग ये क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं। तो ऐसा तो अभी तक तो कोई भी चीज़ हम लोगों को तो देखने को यहाँ पे और सुनने को भी यहाँ पे नहीं मिल रहा है। और जैसे उन्होंने ये चीज़ें बोलना स्टार्ट किया, वापस स्टॉक निचले लेवल से 10% वापस रिकवरी देखने को यहाँ पे मिला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये जो क्लैरिफिकेशन है ये कब सामने आया, जबकि मीडिया रिपोर्ट, मीडिया मतलब जो रिपोर्ट्स में हम लोग को चीज़ें देखने को मिली थी, ये बताया जा रहा था कि आरबीआई में probe the detection of a fraud in a 37 accounts of a Can Fin Home. So ऐसी न्यूज़ मीडिया में बताई जा रही थी यहाँ पे रिपोर्ट्स के जरिए। आप लोगों को पता है ऐसी बहुत सारी चीज़ें चलती है, मैं भी आप लोगों को बहुत बार बताता हूँ कि एक खबर रिपोर्ट के जरिए या फिर सोर्सेज के जरिए है। हाँ, कभी-कभी बहुत सारी चीज़ें जेन्युइन होती है, बट कभी-कभी पैनिक क्रिएट करने की भी पूरी कोशिश की जाती है। सो इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन देने के लिए यहाँ पे हम लोग को मैनेजमेंट सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो जैसे ये चीज़ें देखने को मिली, देखिए 14% की गिरावट एक झटके में हम लोग को गिरावट ये देखने को यहाँ पे मिली है। एंड बाद में आप लोग देख सकते हैं सब्सिक्वेंटली हम लोग को क्या देखने को मिला, शार्प रिकवरी भी देखने को यहाँ पे मिल गई। कब? जब मैनेजमेंट ने यहाँ पे इससे रिलेटेड स्पष्टता मतलब यहाँ पे सामने रख दी कि क्या एक्चुअल में गड़बड़ है एंड क्या एक्चुअल में नहीं है। जैसे ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, audit committee asked the parent Canara Bank for an inspection. Yes दोस्तों, ये जो कैनफिन होम ये जो कंपनी है दोस्तों, इसमें लगभग अगर मैं बात करूँ 29 पॉइंट समथिंग समथिंग, मतलब लगभग 30% की जो होल्डिंग है वो किसकी है, कैनरा बैंक की है, जो कि इसकी पेरेंट कंपनी। इसलिए कैनरा बैंक में भी हम लोग को यहाँ पे प्रेशर देखने को यहाँ पे मिला है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे आगे की बात करें तो जो ये फ्रॉड की बातें यहाँ पे पूछी जा रही थी, तो इससे रिलेटेड मैनेजमेंट को पूछा गया कि यहाँ पे क्या गड़बड़ी क्या चल रही कि ये मतलब ऐसा कुछ भी हुआ नहीं है। तो मैनेजमेंट ने बोला ऐसा नहीं है, जो आप लोग यहाँ पे बोल रहे हो कि लगभग आठ, मैं आपको बताना चाहूँगा आठ ब्रांचेस में कुछ तो गड़बड़ है, अकाउंट्स में ऐसे गड़बड़ है, ये चीज़ें सामने लाई गई। तो फिर हम लोगों ने क्या किया, लगभग 21 ब्रांच का यहाँ पे ऑडिट करवाया, स्पेसिफिकली चेक करवाया। और जैसे हम लोगों ने चेक किया तो वहाँ पे हम लोग को पाया गया टोटल कुल मिला के 37 अकाउंट्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, गड़बड़ी मतलब क्या, वहाँ पे फेक आईडीज़ देखने को मिले, राइट, आईटीआर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले, फेक थे, ओरिजिनल यहाँ पे नहीं थे। एंड इसके चलते हम लोगों को ये फ्रॉड देखने को यहाँ पे मिला है। एंड ये जो फ्रॉड हुआ है वो अभी की नहीं है, ये पुरानी बात है। ऑब्वियसली फ्रॉड हमेशा पुराना ही होता है, जैसे मैंने कहा कि अभी फ्रॉड हो गया और कल डिटेक्ट हुआ, ऐसा कभी नहीं होता है, हमेशा टाइम लगता है। सो ये फ्रॉड जो डिटेक्ट हुआ है, हमने खुद we declare them as a fraud and classified them as a NPA also. मतलब ऐसी बात नहीं है कि हम लोग यहाँ पे ये चीज़ें रिपोर्ट नहीं किए, फ्रॉड हुआ है, ये चीज़ें तो हुई है। एंड प्लस इसके ऊपर जो नॉन परफॉर्मिंग असेट, मतलब वापस पैसा नहीं आएगा, वो भी हम लोगों ने यहाँ पे ऐसा सारी चीज़ें यहाँ पे दिखा दी है। ये सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पे क्वेरीज में यहाँ पे क्लियर कर दी कंपनी ने, मैनेजमेंट ने। एंड इस सभी चीज़ों को उन्होंने बताया ये नॉर्मल इन अ नेचर है, राइट, ज़रूर हुआ है, बट इसकी जो मटेरियलिटी है वो आप लोगों ने यहाँ पे समझ में आनी चाहिए। तो ऑब्वियसली नेक्स्ट इंटरव्यूअर का सवाल यही था कि आप यहाँ पे बता रहे कि फ्रॉड छोटा है, तो कितने अमाउंट का फ्रॉड है।
सो दोस्तों मैनेजमेंट ने यहाँ पे बताया कि यस कि फ्रॉड यहाँ पे हुआ है एंड फ्रॉड का अमाउंट है 3.93 करोड़ और हम लोगों ने यही चीज़ रिपोर्ट भी कर दी है। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे हर एक कंपनी यहाँ पे अगर कोई भी गड़बड़ी होती है, फ्रॉड होती है, तो उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उन्होंने जाके वो रिस्पेक्टिव जो अथॉरिटी होती है उनको यहाँ पे क्या करना होता है, उस फ्रॉड का अमाउंट, साइज, नेचर सारी चीज़ें रिपोर्ट करनी होती है। एंड अगर मैं इस कंपनी की बात करूँ तो उनके मैनेजिंग डायरेक्टर ने खुद बोला है कि ये फ्रॉड हुआ है, कितने का है, चार करोड़ के आसपास का फ्रॉड है, इवन दो चार करोड़ भी नहीं है। एंड हम लोगों ने इस चार करोड़ के फ्रॉड को डिटेक्ट भी किया है, रिपोर्ट भी किया है एंड इसको as a N P A declare भी किया है। सो, यहाँ पे जो मटेरियलिटी कंसेप्ट है दोस्तों, जो मैंने शुरुआत में आप लोगों को बताया ना कि बीस रुपए की चोरी और नौ हज़ार करोड़ की चोरी, इसमें फ़र्क है। तो ये जो फ्रॉड हम लोग को देखने को मिल रहा है ना, ये बीस रुपये वाला है। बीस रुपये मतलब ये जो कंपनी है दोस्तों, लगभग तीस हज़ार करोड़ का इसका टोटल हम लोग को लोन बुक टाइप का बिजनेस देखने को मिलता है, उसमें चार करोड़ मतलब बहुत ही छोटा अमाउंट है, ऐसा भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। हाँ, फ्रॉड फ्रॉड है, आप लोग जरूर यहाँ पे बोल सकते हो, बट फिर भी ओवरऑल मटेरियलिटी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, फाइनेंस कंपनी कोई भी उठा के देख लेना, उसमें हम लोग को इस तरीके की चीज़ें ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो मटेरियलिटी के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे ये नॉर्मल चीज़ है, जैसे कि मैनेजमेंट ने यहाँ पे बताया था कि इरेगुलरिटीज़ ज़रूर है, बट वो सीरियसनेस नहीं है कि ऐसा नहीं है कि कोई तीन सौ करोड़ का फ्रॉड हुआ है या फिर तीन हज़ार करोड़ का है। ये तीन से चार करोड़ का देखने को मिल रहा है, जो कि किसी यहाँ पे इंडिविजुअल या फिर ग्रुप ने किया होगा, जो कि हम लोग को बहुत सारी चीज़ें में देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड इसके खिलाफ उन्होंने यहाँ पे एक्शन भी लिया है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो दोस्तों ये सारे क्लैरिफिकेशन दे दिए। एंड आखिरी का वही सवाल था कि यहाँ पे आरबीआई ने कोई आपके ऊपर आरोप या फिर इन्वेस्टिगेशन का ऐसा कोई चीज़, तो उन्होंने क्लियर कट बोल दिया कि ऐसा कोई भी चीज़ अभी तक यहाँ पे नहीं हुआ, ये एक्चुअली इनकरेक्ट है पूरी तरीके से। यहाँ पे मतलब ये जो चीज़ें यहाँ पे आ रही है अनअवेयर मैनेजमेंट को, तो मैनेजमेंट को ही नहीं पता है, बट बाहर किसी पर्सन को यहाँ पे पता है। सो फिलहाल इस चीज़ को अफवाह बोला जाए, ये चीज़ें भी उन्होंने यहाँ पे बताई है। सो डेफिनेटली दोस्तों ऐसी बात नहीं कि आगे जाके शायद से आरबीआई भी इससे रिलेटेड कोई ना कोई ऑर्डर्स यहाँ पे निकाल सकती है, इन्वेस्टिगेशन भी करवा सकती है, बट फिलहाल अभी तक ऐसी कोई भी चीज़ हम लोगों को देखने को यहाँ पे नहीं मिली है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि गड़बड़ तो यहाँ पे ज़रूर होते हुए देखने को मिली थी, बट चार करोड़ इस कंपनी के लिए मतलब कुछ भी नहीं। एंड ऐसे चीज़ें हम लोग को बड़े बड़े सभी एन बी एफ सीज यहाँ पे बैंकिंग कंपनी सभी में चीज़ों में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो कैनफिन होम की बात करें, इसी के चलते हम लोग देख सकते हैं इतना बड़ा लोअर सर्किट एंड उसके बाद वापस रिकवरी, इसके पीछे का रीज़न ही यही था कि मैनेजमेंट ने आके बहुत सारी अफवाहों को यहाँ पे क्लियर कर दिया है। बट जैसे मैंने कहा, इसके चलते यहाँ पे कैनरा बैंक में ज़बरदस्त पिटाई होते हुए देखने को मिली, क्योंकि कैनरा बैंक इसमें थर्टी परसेंट के आसपास यहाँ पे स्टेक होल्ड यहाँ पे करता है। सो, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हम लोग को सीखने को मिली कि कोई भी अगर गड़बड़ी हो जाती है तो मैनेजमेंट का क्लैरिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहता है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एंड प्लस जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि अभी तक तो आरबीआई का कोई यहाँ पे एनएचबी का कोई भी हम लोग को बड़ा सीरियस एक्शन देखने को नहीं मिला है।
बाद में फ्यूचर में शायद से यहाँ पे आ सकता है। बट देखा गया तो three point nine three C R इतना ही यहाँ पे फ्रॉड का अमाउंट देखने को मिला, जो कि ऑलरेडी उन्होंने रिकॉर्ड भी कर दिया है, एनपीए भी डिक्लेयर कर दिया है। तो इसके चलते हम लोग ये कह सकते हैं ज़रूर यहाँ पे अननेसेसरी पैनिक करने की कोशिश यहाँ पे की गई थी, बट मैनेजमेंट ने आकर बाद में ये सारी चीज़ें क्लियर मतलब क्लैरिफाई यहाँ पे कर दी है। अभी देख लेते हैं इससे रिलेटेड आगे जाके कोई और नया मतलब बोलते हैं ना मोड आता है भी या नहीं, बट चांसेस अभी इसके बहुत ही रेयर देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी इसको बुक्स ऑफ अकाउंट्स में दिखा दिया है, एनपीए भी घोषित कर दिया है, तो चांसेस बहुत ही लो है। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, कुछ चीज़ें नई सीखने को मिली होगी तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया इतना मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे videos basic of stock market से रिलेटेड लेक्चर्स है आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे। दो अकाउंट है, एक है जीरोधा, एक है अपस्टॉक। यहाँ पे जीरोधा में अकाउंट ओपनिंग चार्जेस लग रहे हैं, अपस्टॉक में फिलहाल ऑफर चल रहा है, कोई भी अकाउंट ओपनिंग चार्जेस नहीं लग रहे, तो आप चाहो तो इस ऑफर का फायदा भी उठा सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।